कोई भी घर बनाने के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरत होता है मटेरियल का और लेबर का। और जो मटेरियल और लेबर होती है ये किससे चलता है? आपके पास पैसा होगा तब। तो घर बनाने में हमें आजकल अच्छा खासा पैसा लग जा रहा है और घर बनाने में अगर हमें ज़्यादा जानकारी नहीं होती है तो बहुत सारे ऐसे काम होते हैं जिसकी ज़रूरत नहीं होती है और इन फ़िज़ूल कामों के वजह से हमारा उसमें एक्स्ट्रा पैसा लग जाता है। हम एक लिमिट से अपना पैसा बहुत मेहनत से कमाते हैं, फिर एक पूंजी तैयार करते हैं कि चलो अपना एक इतना बड़ा घर बना रहे हैं और जब हम काम कराते हैं तो हमें काम जो फिजूल काम होता है उसके वजह से हमारा घर का काम बीच में रुक सकता है और बहुत बार देखा जाता है कि रुक भी जाता है। तो मैं इस वीडियो में आपको ऐसे ही कुछ जो काम बताऊंगा जो कि आपको घर बनाने के टाइम में इन कामों से बचना चाहिए, जिससे कि आपका पैसा भी बचेगा और ऐसा ही नहीं कि बहुत अच्छा खासा पैसा यहाँ चार से पाँच लाख रुपए तक का बचत हो जाएगा। साथ में जो मैं चीज़ें बताऊंगा अगर आप ध्यान दीजिएगा तो घर भी आपका काफ़ी मजबूत बनेगा। तो चलिए वीडियो को डिटेल में शुरू करते हैं। उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। सबसे पहली बात होती है कि कहीं पे भी आप प्लॉट लेते हैं तो प्लॉट लेने के टाइम में आपको ध्यान देना है कि प्लॉट जो है आपका रोड लेवल जो जा रहा है उससे ज़्यादा गहराई में ना हो, रोड लेवल के बराबर हो, क्योंकि ज़्यादा गहराई में अगर प्लॉट होगा तो वहाँ आपको ज़्यादा गहरा मिट्टी भरना पड़ता है। मिट्टी भरिए, बालू भरिए, मोरम भरिए, कुछ भी, तो वहाँ जो कॉस्ट है आपका लगभग पचास हज़ार से एक लाख रुपया वहाँ पे कॉस्ट आपका एक्स्ट्रा लग जाता है। दूसरी बात ये कि कोई भी घर आप बना रहे हैं तो उससे पहले आपको एक उसका सटीक प्लान यानी एक अच्छा प्लान एक अच्छे आर्किटेक्ट से बनवाना चाहिए। पंद्रह से बीस हज़ार रुपये आप खर्च करते हैं तो आपका एक एक हज़ार स्क्वायर फीट का अच्छा प्लान बन के तैयार हो जाता है। तो उस एक अच्छा जो प्लान बनेगा उसमें होगा क्या कि जैसे आपको कितना बेडरूम चाहिए, कितना हॉल चाहिए, कितना किचन चाहिए, उसका एक सही एरिया सही एरिया के हिसाब से उसका एक प्लान बनता है। तो जो एक्स्ट्रा एरिया, कई बार क्या होता है कि हम एक अच्छा प्लान नहीं बनाते हैं तो जो फालतू का एरिया होता है वो भी उसमें इस्तेमाल हो जाता है, जिससे हमारा घर का जो खर्चा है वो एक्स्ट्रा बढ़ जाता है। जितना आपका एरिया बढ़ेगा उतना आपका मटेरियल और लेबर का खर्च बढ़ेगा। तो इसलिए एक अच्छा आप आर्किटेक्ट से प्लान बनवाएंगे तो जितना वो ज़रूरत होगा, कितना बड़ा आपका बेडरूम होना चाहिए, कितना कम स्पेस में आपका किचन हो जाए, टॉयलेट हो जाए, हॉल हो जाए, उतना ही वो एरिया यूज करेगा। तो आपका जो कॉस्ट है वो लिमिट एरिया में खर्च होगा, तो कम पैसे में आपका घर बन के तैयार हो जाएगा। दूसरी बात कि वो कई बार देखा जाता है कि आप ज़रूरत से ज़्यादा बड़ा बड़ा खिड़की, दरवाज़ा या ज़्यादा बालकनी वगैरह दे देते हैं तो उसमें भी फालतू खर्च होता है। तो एक आर्किटेक्ट होता है वो आपको सही प्लानिंग करके सही दरवाज़ों का साइज़, खिड़की का साइज़, सही बालकनी, इतने बड़े मकान में आपको ऐसा नहीं, बहुत बार देखा जाता है कि लोग चारों तरफ बालकनी निकाल देते हैं और ठेकेदार भी बोलते हैं हाँ हाँ सही है, आपका घर हवादार बना रहेगा। लेकिन दोस्तों बालकनी निकालने से क्या होता है, वो यूज नहीं होता है। आप एक से दो बालकनी यूज करते हैं और बाकी का बालकनी वेस्टेज हो जाता है और साथ में जो ठेकेदार का एरिया भी बढ़ जाता है, क्योंकि वो बालकनी जो है आपके छत के एरिया में नाप लेता है। तो मटेरियल भी बढ़ा और ठेकेदार का पैसा भी बढ़ा। तो ये सब चीज़ों से बचने के लिए आपको एक प्लान बनाना ज़रूरी होता है। दूसरा चीज़ कि कभी भी आप प्लान जब तैयार कर लेते हैं तो आप एक सिविल इंजीनियर को वहाँ पे हायर करें या फ्रेशर सिविल इंजीनियर ही रख लें जो थोड़ा बहुत एक्सपीरियंस हो, और उससे अपना घर का जब काम स्टार्ट होता है तो उसका सुपरविज़न लेते रहें। उससे क्या होगा कि वो आपका काम का काम फिर जब रहेगा तो वहाँ पे गाइडेंस करेगा, तो आपका जो घर का काम है वो सही ढंग से होगा, बाद में उसमें ज़्यादा तोड़ फोड़ नहीं होगी। दूसरी बात कि ठेकेदार का भी काम देखेगा कि वो सही तरीके से हो रहा है कि नहीं। ठेकेदार को कैसे एक अच्छे ठेकेदार को चुनाव करना है, चूज करना है, उसका पेमेंट का मेथड कैसे रहेगा, कब कब पैसा देना है, सभी बातों में आपको वो हेल्प करेगा। तो इस तरीके से भी आपका पैसा की बचत हो जाती है। अगली चीज़ होती है कि जब आपको एक एक ग्राउंड फ्लोर और एक फर्स्ट फ्लोर बनानी है तो आप कभी भी कोशिश कीजिए कि जो हमारा ग्राउंड फ्लोर होता है वहाँ पे कम बेडरूम वगैरह, कम जगह का इस्तेमाल किया जाए, कम वहाँ पे टॉयलेट, कम किचन, कम बेडरूम बनाया जाए। ज़्यादातर जो आप पार्किंग एरिया या हॉल का एरिया देते हैं, एक बेडरूम एक किचन वगैरह, मतलब कम एरिया आप इस्तेमाल करेंगे तो वहाँ पे आपका कम फाउंडेशन देना पड़ेगा, कम बीम देनी पड़ेगी, तो वहाँ पे स्टील भी बचेगा, आपका लेबर खर्च भी बचेगा, आपका कंक्रीटिंग का जो मटेरियल होता है वो भी बचेगा। वही चीज़ आप ऊपर में जाके बढ़ा दीजिए, ऊपर आप ज़्यादा बेडरूम बना लीजिए, किचन बना लीजिए, टॉयलेट बना लीजिए, तो जो ऊपर बनेगा तो जो नीचे का फाउंडेशन का खर्चा होता है वो बच जाता है, तो बहुत यहाँ पे पैसे की बचत हो जाती है। अगली चीज़ होती है वाल से रिलेटेड। जैसा कि आ, आजकल आप जान रहे हैं कि आरसीसी फ्रेम स्ट्रक्चर बनाया जा रहा है, कॉलम बीम देकर सब मकान को तैयार किया जा रहा है। तो जो दीवारें होती हैं, दीवारें जो हम सभी जगह नौ नौ इंच की बना देते हैं, हमें आइडिया नहीं होता है, तो वहाँ बहुत हमारा ईंट एक्स्ट्रा लग जाता है। ईंट एक्स्ट्रा लगेगा तो आपका मटेरियल एक्स्ट्रा लगेगा, मोर्टार वगैरह, फिर लेबर कॉस्ट एक्स्ट्रा लगेगा। तो इसलिए आपको करना क्या चाहिए कि जब आप एक फ्रेम स्ट्रक्चर मकान बना रहे हैं तो आपका जो सिर्फ बाहरी दीवार है वो नौ इंच का रखिए और अंदर की जितनी भी पार्टीशन वाल है वो चार इंच का रख सकते हैं। और एक बार अगर आपके पास सिविल इंजीनियर हायर किए रहेंगे तो वो भी आपको सजेस्ट करता रहेगा कहाँ कहाँ पे आपको चार इंच देना है, कहाँ पे नौ इंच देना है। तो सिर्फ दीवार की जो मोटाई है वो कम करके आप बहुत पैसे की बचत कर सकते हैं। दूसरी बात ये कि आजकल जो आपका डबल एसी ब्लॉक जो आता है ये भी काफ़ी मजबूत होता है। एक लाल ईंट के मुकाबले डबल एसी ब्लॉक जो होता है उसका भी कंप्रेसिव स्ट्रेंथ बहुत ज़्यादा होता है और मजबूत होता है अगर अच्छे ब्रांड और अच्छे क्वालिटी का लेते हैं तो उसमें भी आपका काफ़ी पैसा बचत होता है, क्योंकि डबल एसी ब्लॉक का जो ब्रिक कर, ब्रिक वर्क दीवार बनाने में उसमें आपका टाइम भी कम लगता है, जो मोर्टार मसाला होता है वो कम लगता है। दूसरी बात कि जो प्लास्टर का खर्चा होता है उस पर बहुत कम पतला प्लास्टर चढ़ता है तो वहाँ प्लास्टर की कॉस्ट भी कम हो जाती है। तो मैं कहूँगा कि डबल एसी ब्लॉक का इस्तेमाल ज़्यादा से ज़्यादा हो सके तो आप उसी से कीजिए, क्योंकि एक फ्रेम स्ट्रक्चर मकान बना रहे हैं तो डबल एसी ब्लॉक से भी आप अगर दीवार बनाते हैं तो आपका मकान बहुत अच्छा और बहुत लंबे टाइम तक चलेगा। अगली चीज़ होती है कि जब हम दीवार बनाते जाते हैं तो उसी टाइम में हमें अपने खिड़की और दरवाजे का जो फ्रेम होता है वो फिक्स करते जाना है। तो जो वुडन की फ्रेम आती है, जैसे कि साखू वगैरह या बहुत मतलब महँगी महँगी फ्रेम इस्तेमाल की जाती है तो वो आप यूज ना करके जो एमएस की फ्रेम आती है या सीमेंट की फ्रेम आती है, जो कंक्रीट की होती है, वो आप इस्तेमाल कीजिए। उसकी लाइफ भी काफ़ी अच्छी होती है और काफ़ी लंबे टाइम तक चलता है, मजबूत भी होता है, कभी उसमें दीमक वगैरह सड़ने गलने की समस्या नहीं होता है, साथ में उसमें जो झूलने या गिरने की, टूटने की भी समस्या जल्दी नहीं आती है। अगली चीज़ होती है कि स्लैब की हाइट, यानी कि बहुत जगह देखा जाता है लोग क्या करते हैं कि अपना छत का ऊंचाई 11 फीट 12 फीट तक रख लेते हैं। तो जितना आपका छत का ऊंचाई बढ़ेगा तो उतना आपका जो दीवार है, दीवार ऊँची होती जाएगी। दीवार की जो दीवार में लगने वाली जो ईंट होती है, मसाले होते हैं, उसमें जो प्लास्टर फिर उस पर और ऊपर तक चढ़ेगा, फिर पेंट का भी कॉस्ट बढ़ेगा। तो ये सब चीज़ें बढ़ती हैं। तो इसलिए जो स्टैंडर्ड आपको एक छत की ऊंचाई रखनी है अपने फर्श से, वो दस फीट की रखनी है। दस फीट से ज़्यादा आप करते हैं तो वहाँ आपका पैसा बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। नेक्स्ट चीज़ होती है एलिवेशन। अब घर को सुंदर दिखाने के लिए, खूबसूरत बनाने के लिए लोग उसमें बहुत हार्ड हार्ड एलिवेशन और बहुत एक्स्ट्रा एलिवेशन करते हैं। छज्जे निकाल दिए, पोर्च निकाल दिए, बहुत कुछ डिजाइनिंग निकाल देते हैं। तो उसमें आपका एक्स्ट्रा मटेरियल तो लगता ही है, साथ में एक्स्ट्रा लेबर भी लगता है। ठेकेदार आपसे डबल उसका पैसे माँगता है। तो इसलिए मैं कहूँगा कि जो एलिवेशन है आप थोड़ा बहुत दे दीजिए, सिंपल रखिए तो घर भी आपका खूबसूरत लगता है। ज़्यादा आपको एलिवेशन देने से अभी तो आपका घर खूबसूरत लगता है, लेकिन बाद में वही चीज़ आपको ख़राब लगने लगता है। तो इसलिए आपको सिंपल एलिवेशन भी रखेंगे तो घर का कॉस्ट काफ़ी बच जाएगा। अगली चीज़ होती है घर में इस्तेमाल होने वाली, वो होती है हमारी खिड़की। तो जो खिड़की होती है, खिड़की जैसे वुडन की आप खिड़की लगाते हैं तो वुडन की खिड़की जो है काफ़ी महँगी पड़ती है। साथ में उसमें दीमक वगैरह लगने की समस्या होती है, वो बीच में से फटने लगता है कुछ टाइम के बाद अगर कच्ची लकड़ी लगा दी गई या सही लकड़ी नहीं लगाई गई तो। इसलिए अगर आपको पैसा बचाना है और एक अच्छा और लंबा चलने वाला खिड़की चाहिए तो आप जो स्लाइडिंग एल्युमिनियम की विंडो आती है वो आप लगा सकते हैं। और उससे भी अच्छा बजट है थोड़ा बहुत तो आप U P V C window की तरफ जा सकते हैं। लेकिन मैं कहूँगा कि अगर पैसे की बचत करनी है और अच्छी विंडो चाहिए जो कि लंबे टाइम तक चले तो आप एल्युमिनियम विंडो ज़रूर लगाएं अपने घर में। नेक्स्ट चीज़ होती है कि डोर्स। अब जो दरवाजे लगाए जाते हैं तो दरवाज़ा जो है अपने घर में हम खूबसूरत दरवाज़ा लगाएंगे तो कहते हैं कि घर भी हमारा खूबसूरत लगेगा। तो लोग क्या करते हैं, सागवान का दरवाज़ा उन्हें बहुत खूबसूरत लगता है क्योंकि उसमें अच्छी अच्छी डिज़ाइनें, अच्छी शाइनिंग सब कुछ मिलती है। तो एक आप सागवान का दरवाज़ा लगवाएंगे तो बीस से पच्चीस हज़ार रुपये की होती है। तो अगर आप पाँच अगर दरवाजे हैं तो आप सोच लीजिए कि एक एक से सवा लाख रुपये आपका सिर्फ सागवान के दरवाजे लगवाने में गए। तो इसलिए मैं कहूँगा कि आप सागवान के दरवाजे की तरफ ना जाके और जो आजकल मार्केट में रेगुलर फ्लश डोर या लेमिनेट डोर मिलता है, जिसका रेट होता है छः से सात हज़ार रुपये एक दरवाजे का, वैसा आप एक सागवान के दरवाजे में पाँच दरवाजे आप लेमिनेट डोर ले सकते हैं, जो कि मजबूत भी होता है और ड्यूरेबल भी होता है और एक अच्छा लुक भी देता है। साथ में जो किचन और टॉयलेट है वहाँ पे आप पीवीसी या एल्युमिनियम का जो दरवाज़ा होता है, जो कि ढाई ढाई सौ, ढाई हज़ार से लेकर तीन हज़ार में मिल जाता है, वैसा आप दरवाज़ा यूज करें तो वहाँ पे भी अच्छा खासा पैसा आपका बच जाता है। अगली चीज़ होती है कि जो टाइलिंग का हम काम करते हैं अपने घर में, फ्लोरिंग का, तो बहुत लोगों के दिमाग में होता है कि ब्रांडेड टाइल अगर लगाएंगे तो वो अच्छी लाइफ देगी और अच्छा शाइनिंग देगा, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों। जो नॉन ब्रांडेड टाइल भी मिलती है वो भी आपको बीस से पच्चीस साल का जितना ब्रांडेड टाइल देता है उतना ही लाइफ देती है। नॉन ब्रांडेड टाइल में आपको और अलग-अलग क्वालिटी की वैरायटी आपके पेंट के हिसाब से, आपके फर्नीचर के हिसाब से एक थीम भी मिल जाता है। तो आप नॉन ब्रांडेड टाइल जो चालीस से पैंतालीस रुपये के रेंज में आती है वो भी लगा सकते हैं, वो भी काफ़ी अच्छा रहता है। दूसरी बात कि हम घर में जो मार्बल और ग्रेनाइट लगाते हैं तो वो आप कम से कम इस्तेमाल करें, क्योंकि मार्बल ग्रेनाइट तो एक टाइल के मुकाबले डबल ट्रिपल दाम में मिलता है। दूसरा बात कि इसको लगाने का जो खर्च होता है, जो लेबर रेट, वो भी काफ़ी महंगी होती है। तो इसलिए मैं कहूँगा कि जहाँ पे ज़रूरत हो, जैसे किचन का अपना जो काउंटर यानी प्लेटफॉर्म हो गया वहाँ, और जीने जो सीढ़ी होती है, स्टेप्स होता है, उस पर आप लगाएं। बाकी के सभी जगह पे आपको टाइल लगानी है। नेक्स्ट अगली चीज़ होती है कि जो हमारा घर में जो काम होता है तो कौन सा मटेरियल कब चाहिए और कहाँ पे स्टोर करना है वो हमें पता होना चाहिए। और काम जब हो रहा है तो वहाँ पे कितना मटेरियल का यूज किया जा रहा है, कितना बर्बाद हो रहा है, आपको सब कुछ देखना है, सुपरविजन करना है ताकि मटेरियल का वेस्टेज ज़्यादा ना हो। और दूसरी सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ आ जाती है कि जब आप एक ठेकेदार को हायर करते हैं अपने घर बनाने के लिए तो आपको एक अच्छा ठेकेदार देखना है, एक एक्सपीरियंस ठेकेदार हो और उसका जो रेट तय हो रहा है, ऐसा नहीं है कि किसी के कहने पे आप रेट तय कर दें और मार्केट में पता ना करें। हो सकता है मार्केट में आपको उससे भी अच्छा ठेकेदार मिल जाए और जो मार्केट रेट के हिसाब से जो एक ठेकेदार मिलेगा तो हो सकता है उसका जो आप अपने ठेकेदार को पैसा दे रहे हैं उससे कम पैसा में वो आपको मिल जाए, तो आपका काम भी अच्छा होगा। और ठेकेदार को चूज करने से पहले जो उसका काम हुआ है पहले वहाँ जाएँ, वहाँ मकान मालिक से मिलें, उनसे फीडबैक लें, उसके बाद एक ठेकेदार अपने घर के लिए आप हायर करें। और लास्ट में एक और पैसा बचाने का यहाँ पे आपको आइडिया दे दूँ तो देखिए, घर का कभी भी जो काम है, आप जनवरी तो छोड़ दीजिए, जनवरी में काफ़ी ज़्यादा ठंड होती है, तो फेब मार्च अप्रैल का ये तीन महीना होता है, उस टाइम में आप घर का काम स्टार्ट करेंगे यानी फरवरी में, तो आपका होगा क्या कि वहाँ पे जितना भी फाउंडेशन का खुदाई वगैरह, नीचे का जो कॉलम वगैरह, फुटिंग वगैरह डालना होता है आप डाल देते हैं। और क्योंकि उस टाइम में बारिश नहीं होती है, जैसे ही आप अप्रैल के बाद शुरू करेंगे तो पानी आपका फाउंडेशन में बार बार भरता है, तो आपका काम रुकता है, पानी निकालते हैं, मिट्टी की बालू की फिलिंग करते हैं, तो आपका एक्स्ट्रा खर्च बढ़ते जाता है। इसलिए आप फेब मार्च अप्रैल में अपना जितना फाउंडेशन वगैरह का काम है, दीवार वगैरह बनाने का काम है, कर लें। जब बारिश का टाइम हो तब आप अंदर का प्लास्टर, पेंटिंग और लकड़ी जो भी काम है वो करते रहें, तो आपका काम जो है छः से सात महीने के अंदर कंप्लीट होकर ख़त्म हो जाता है।